Hello everyone, welcome to biology lecture. Myself Somnath Palicha here. Today we are going to start with our second part of the chapter biotechnology, that is applications. Okay, application वाला चैप्टर जो है हमारे एनसीईआरटी के क्लास ट्वेल्थ में उसको चालू करें, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग BIOTECHNOLOGY के सारे APPLICATIONS के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो जो पहला एप्लीकेशन रहेगा वो हमारा इन टर्म्स ऑफ मेडिसिन रहेगा। किसके रिस्पेक्ट में रहेगा? मेडिसिन के रिस्पेक्ट में। तो सबसे पहला टॉपिक हमारे एनसीईआरटी में दिया हुआ है, दैट इज इंसुलिन। कौन सा है? इंसुलिन है। इंसुलिन कैसे बना रहे हैं हम लोग? With the help of biotechnology. तो इसको हम लोग बोल सकते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड इंसुलिन या फिर जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। क्या बोलेंगे? जेनेटिकल इंजीनियर्ड इंसुलिन, ऐसे बोल देंगे, ठीक है। आप लोगों को ये ध्यान में रखना है। अभी इसको पहले बनाते कैसे हैं with the help of biotechnology, ये तो बात का टॉपिक है। पहला टॉपिक क्या है कि इंसुलिन होता क्या है ये समझना, ठीक है। तो ये जो हमारे बॉडी में बनता है ये कौन बना के देता है? Beta cells. Okay, beta cells of islets of Langerhans ये बना के देता है। ओके, प्रोड्यूस इंसुलिन, ये तो आप लोगों को पता चल गया, ठीक है, जो ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ा है। ये जो इंसुलिन होता है ना, ये जो इंसुलिन होता है it is a inactive, it is a inactive initial level पे। ओके, कौन से फॉर्म में प्रोड्यूस होता है? इनएक्टिव फॉर्म में प्रोड्यूस होता है। ऐसे टाइप के इंसुलिन को कहते हैं प्रो इंसुलिन। क्या कहते हैं? प्रो इंसुलिन कहते हैं। इतना आपको कंपलसरी ध्यान में रखना है। ओके, तो चलो अभी इंसुलिन होता क्या है इसको समझते हैं। Insulin has total 3 polypeptide chain. कितने पॉलीपेप्टाइड चेन होते हैं? 3 पॉलीपेप्टाइड चेन होते हैं। उसको समझ लेते हैं। जैसे कि हमारे पास, जैसे कि ए पॉलीपेप्टाइड चेन है, दूसरा इसके पास होता है बी पॉलीपेप्टाइड चेन और तीसरा होता है सी पॉलीपेप्टाइड चेन, ठीक है। अभी इनमें फ़र्क क्या है? इनमें फ़र्क ये है कि ए वाला जो चेन है उसके पास 21 अमीनो एसिड्स हैं, बी वाला जो चेन है उसके पास 30 अमीनो एसिड्स हैं, लेकिन सी वाले की बात नहीं करेंगे यहाँ पे। Okay, that is, uh, you can say it is a linker polypeptide. इसको क्या बोलेंगे? It is a linker. Linker भी नहीं बोल सकता एक्चुअली, इसको बोल सकते हैं हम लोग एक, uh, he is a third fellow who is going to bring this two A and B polypeptide chain together. तो इसको लिंकर नहीं बोलेंगे, इसको एक काम करते हैं, लिंकर तो रहने दो, आप लोगों को एक और बता देता हूँ, फंक्शन यहाँ पे लिख देता हूँ, उससे अच्छा आप लोगों को समझ में आ जाएगा। ओके, तो देखो, it brings A and B polypeptide chain together. Okay, तो उसका काम क्या है, ए और बी पॉलीपेप्टाइड चेन को साथ में लाना, दोनों चेन के बीच में एक बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, कौन सा बॉन्ड होगा ये सारी बातें करेंगे। फिलहाल के लिए इतना तो आप लोगों ने समझ लिया, ठीक है। तो चलो अभी इसको स्ट्रक्चर वाइज समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। So let's try to understand the structure. ऐसे मान लेते हैं कि ये ए पॉलीपेप्टाइड चेन है जिसके ऊपर 21 अमीनो एसिड्स हैं, और ऐसे मान लेते हैं ये बी पॉलीपेप्टाइड चेन है जिसके ऊपर 30 अमीनो एसिड्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं आप लोगों के लिए ए पॉलीपेप्टाइड चेन, और इसको लिख देता हूँ बी पॉलीपेप्टाइड चेन। अब मैंने कहा था आप लोगों के लिए कि there is one more chain which is called as a C polypeptide chain, okay. तो ये क्या करेगा, ए पॉलीपेप्टाइड चेन को बी पॉलीपेप्टाइड चेन के साथ जोड़ देगा, okay. It will bring closer, ऐसे मानना है। क्या मानोगे आप लोग, ये हमारा सी पॉलीपेप्टाइड चेन है जो कि साइज में वेरी कर सकता है, ओके, उसके अमीनो एसिड भी वेरी कर सकते हैं नंबर में। अब जैसे ही सी वाले ने ए और बी वाले चेन को साथ में लाया, क्या हो जाता है, इनके ऊपर कुछ अमीनो एसिड्स होते हैं मान लो, ओके। कितने अमीनो एसिड्स होते हैं वो तो आपको यहाँ पे लिख के दिए हुए हैं, लेकिन मान लेते हैं कुछ अमीनो एसिड जो है ये सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड्स हैं, कुछ यहाँ पे भी है कुछ यहाँ पे भी है। जैसे ही sulphur sulphur containing amino acid आमने सामने आ जाते हैं, उनके बीच में डाइसल्फाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होने लगता है। क्या होने लगता है, so it forms disulphide bond. क्या बनने लगता है, डाइसल्फाइड बॉन्ड फॉर्मेशन बनने लगता है, ओके। इसके वजह से whenever this A and B polypeptide chain held together with the help of disulphide bond formation, it produce insulin. आई बात समझ में? ये हो गया इंसुलिन। ये तो आप लोगों ने अभी इंसुलिन क्या होता है ये वाला पार्ट समझ लिया है, ठीक है। लेकिन अभी हमको क्या पढ़ना है, biotechnology, how biotechnology help in making this insulin. समझ में आ रही है बात? And since it is a very lengthy process, it can be a time taking process भी हो सकता है। अभी हमको BIOTECHNOLOGY के हिसाब से काम करना है। You know that insulin required, required by the diabetic patients and all, है ना। तो अभी इसको समझ लेते हैं। देखो अभी एज ए बायोटेक्नोलॉजिस्ट मैं क्या करना पसंद करूंगा, मैं क्या करूंगा, मैं I will choose a DNA from DNA, okay, from DNA I will isolate a sequence which is responsible for producing a, a polypeptide chain. Are you understanding? अब मान लेते हैं ये डीएनए है लंबा वाला, ओके, ऐसे मान लो ये जो डीएनए ह्यूमन डीएनए है, ठीक है, ये इतना डीएनए बना लिया। मान लो ये इतना जो डीएनए है ये मुझे इंसुलिन बनाने का सीक्वेंस बना के दे रहा है। मतलब इंसुलिन का क्या, इंसुलिन के लिए मुझे बेसिकली दो चीज़ें चाहिए, A polypeptide chain and B polypeptide chain. C वाले का काम तो मैं खुद भी करवा सकता हूँ, सही बात है। तो मैं क्या करूँगा, ये थ्री डैश फाइव डैश लिख देते हैं यहाँ पे, इसको फाइव डैश थ्री डैश लिख लेते हैं। तो मैं क्या करूँगा, इतना जो सीक्वेंस है ना उसको सेपरेट कर देता हूँ। इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, आइसोलेट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, आइसोलेट कर रहे हैं। Three dash five dash five dash three dash. What is this? This is a gene of interest. क्या बोलेंगे इसको, जीन ऑफ इंटरेस्ट। तो what is this gene of interest stand for? This is stand for polypeptide A chain. बात समझ में आई? तो इसके पास सीक्वेंस क्या है, वो सीक्वेंस है जो मेरे लिए पॉलीपेप्टाइड ए चेन बना के देगा। इतना आप लोगों को समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है। अब अभी क्या करेंगे, ये जो पॉलीपेप्टाइड, ये जो हम लोगों ने डीएनए निकाला है, इसके मदद से अभी हम लोग नेक्स्ट स्टेप करेंगे, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट स्टेप को समझते हैं। अब इस नेक्स्ट स्टेप में से मैं इसको ट्रांसक्राइब करवाऊंगा। ट्रांसक्राइब करवाने से क्या होगा, मुझे मिलेगा एमआरएनए फाइव डैश से थ्री डैश, ये मेरे को क्या मिला, एमआरएनए। सारी प्रोसीजर होगी, लाइक कैपिंग हो जाएगा फाइव डैश पे, थ्री डैश पे आप लोगों को मिल जाएगा पॉली ए टेल। ओके, ये बात तो आप लोगों को समझ में आ गई। इन शॉर्ट देखो, सिंपल सी बात है, स्प्लाइसिंग हो गया है, कैपिंग हो गया है, टेलिंग हो गया है, ये सारी प्रोसीजर जो हम लोगों ने खत्म की है, आप लोगों को पता है, जेनेटिक्स आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। अब इस एमआरएनए को I will, uh, treated with reverse transcriptase enzyme. कौन सा एंजाइम लगा दिया, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम लगा दिया। अब खेल हो गया। अब खेल होने का मतलब क्या है, अब मुझे जो सीक्वेंस मिल रहा है वो कॉम्प्लीमेंट्री होगा ना, और ये मुझे देगा again five dash to three dash direction में, ये मुझे देगा बना के like five dash to three dash, ये ऐसा हो गया ना, तो इसको three dash to five dash भी बोल सकता हूँ, लेकिन ठीक है नई चीज़ें हैं तो हमेशा five dash to three dash direction में रन करते हैं, ऐसे मान लेते हैं। तो इसको मैं लिख देता हूँ सी डी एन ए। क्या लिख देता हूँ, सी डी एन ए लिख देता हूँ, ठीक है। अब ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम यूज करके मैंने बना दिया सी डी एन ए, ओके। ये यहाँ से यहाँ से रन करेगा ना, ऐसे डायरेक्शन में रन करेगा, अंडरस्टूड। तो सी डी एन ए मुझे मिला, C D N A is what, complementary D N A, ऐसे बोल सकते हो, ठीक है। अब ये सी डी एन ए का मतलब जो भी हम लोगों ने बनाया है, इसको मैं क्या करूँगा, इसको मैं प्लाज्मिड में डाल दूंगा। किस में डाल दूंगा, तो let's take this C D N A, okay, ये five dash to three dash यहाँ पे लिख देता हूँ सी डी एन ए प्लस यहाँ पे मैं इसको प्लाज्मिड में डाल रहा हूँ, ठीक है। तो मुझे इन शॉर्ट क्या मिलेगा, आर डी एन ए।
मुझे नेक्स्ट प्रोसीजर क्या मिल रही है? ये आ गया आपका प्लाज्मिड और ये आ गया आपका जीन ऑफ सीक्वेंस, है कि नहीं? अब ये तो आपका आर डी एन ए बन चुका है भाई। अब ये जैसे ही आर डी एन ए बनेगा, इसको मैं किसमें डाल दूंगा? ई कोलाई में डाल दूंगा। अब ई कोलाई क्या करेगा? इसको रेप्लिकेट करेगा। अब रेप्लिकेट करेगा मतलब क्या? I will be getting many copies, many polypeptide, many polypeptide A chains. क्या मिलेंगे मुझे? बहुत सारे पॉलीपेप्टाइड के ए चेन के स्ट्रक्चर्स मिलेंगे। इतना सिंपल सी बात है कि आप लोगों को बड़े इजीली समझ में आ गया। देखो इसको समझो फिर से, ओके। ये था तुम्हारे पास ए पॉलीपेप्टाइड चेन, ये था बी पॉलीपेप्टाइड चेन, दोनों साथ में आने का काम होता है, वो करवा के देता है सी पॉलीपेप्टाइड चेन। जैसे ही sulphur sulphur amino acid containing groups दोनों चेन के सामने सामने आ जाते हैं, that is a disulphide bond formation takes place. This is only called as a insulin. Okay, initially ये इनएक्टिव फॉर्म में रहता है, लेकिन जब भी इसकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी तब ये सिंथेसिस होता है। इनिशियल लेवल पे इनएक्टिव होता है और जैसे ही इसका काम चालू हो जाता है तभी वो एक्टिवेट हो जाता है। Okay, so that is the different case. लेकिन यहाँ पे अभी मैं एज अ बायोटेक्नोलॉजिस्ट मुझे क्या इंटरेस्ट है, मुझे पर्सन के ए और बी पॉलीपेप्टाइड चेन में इंटरेस्ट है। मुझे सी वाले का काम जो है वो मैं खुद भी करवा सकता हूँ, ठीक है। दोनों चेन को आपस में मिक्स करवा के उनके डाइसल्फाइड बॉन्ड फॉर्मेशन करवा सकता हूँ। तो क्या करेंगे, एज अ बायोटेक्नोलॉजिस्ट मैं क्या करूंगा, इंसान का एक डीएनए सेलेक्ट करूंगा जिसके ऊपर मुझे एक सीक्वेंस मिलेगा जो कि मुझे पॉलीपेप्टाइड ए चेन बना के देगा। तो उस चेन को मैं आइसोलेट कर रहा हूँ, बाहर निकाल रहा हूँ, ठीक है। बाहर निकालने के बाद मैंने इस वाले सीक्वेंस को क्या करवाया, ट्रांसक्राइब करवाया। ट्रांसक्राइब करवाने के बाद मुझे मिला एमआरएनए। एमआरएनए कौन से प्रोसेस के अंडर जा चुका है, एमआरएनए का स्प्लाइसिंग हो चुका है, एमआरएनए का कैपिंग हो चुका है, एमआरएनए का टेलिंग हो चुका है। ये सारी प्रोसेस होने के बाद मुझे मिल रहा है one of the very good mRNA. Okay, उस एमआरएनए को मैं ट्रीट करूंगा with the enzyme called as a reverse transcriptase. ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम मतलब क्या, आरएनए का अपोजिट स्ट्रैंड बनाएगा, that is the cDNA. Okay, मतलब क्या है, डीएनए के सीक्वेंसेस के ऊपर आ जाएंगे। एक बार ये कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए मुझे मिल जाता है, ओके, इसका यूज करूंगा मैं किसके लिए, प्लाज्मिड में डालने के लिए। जैसे मैंने इसको प्लाज्मिड के साथ ट्रीट कर दिया, what I will be getting, Come on, what I will be getting? I will be getting an rDNA. Now this rDNA I will be inserting into the E. coli, और E. coli जब भी रेप्लिकेट करेगा, जितनी बार भी रेप्लिकेट करेगा उतनी बार मुझे A polypeptide का सीक्वेंस मिलते रहेगा। इतना आप लोगों ने समझ लिया तो अभी समझते हैं B पॉलीपेप्टाइड चेन का scenario. A polypeptide chain, A polypeptide chain के बारे में आप लोगों ने सीखा। Same thing apply for the B polypeptide chain. यार अभी मुझे पूरा प्रोसीजर लिखने की जरूरत नहीं है, तो यहाँ पे मैं शॉर्टकट में ही लिख रहा हूँ आपको, आपके लिए, ठीक है। So same thing will be performed for B polypeptide chain.
ठीक है। Since you are getting B polypeptide chain also in a very good number, you are getting A polypeptide chain also in a very good number. Okay, keep them together. Keep them together. Keep them means whom? A and B polypeptide chain. ठीक है, इससे क्या हो जाएगा? Formation of disulfide bond takes place. Formation of disulfide bond takes place. Okay, and what is the result? Come on, tell me what is the result. You will be getting number of insulins. Okay, उल्टा ज़्यादा इंसुलिन्स मिलेगा, कम टाइम में मिलेगा। That is what the scenario. अभी इसको लो, इसको स्टोर करके रखो, हो गई सिंपल सी बात, है कि नहीं? मुझे नहीं लगता ये जो सिनेरियो है ये इतना ज़्यादा हार्ड होगा। Since we had produce this insulin from the humans, इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं ह्यूम्यूलिन। क्या कहते हैं हम लोग इसको? ह्यूम्यूलिन, क्योंकि ह्यूमन का डीएनए यूज करके बनाया, ठीक है। इट वाज नेम, सी अभी इसको समझने की कोशिश करो, ओके। एली लिली नाम की फार्मास्यूटिकल कंपनी थी, एली लिली नाम की फार्मास्यूटिकल कंपनी थी, ओके। अब ये जो कंपनी है, इस कंपनी ने इसको पहली बार मार्केट में इंट्रोड्यूस किया था in the year of 1983, okay. This introduce in market, मतलब सबसे पहली बार ये मार्केट में आया था in the year of 1983, okay. Eli Lilly नाम की फार्मास्यूटिकल कंपनी थी। यहाँ पे आपके नीट क्वेश्चंस आते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। तो ये नाम इंपॉर्टेंट है। अभी क्या करेंगे, अभी थोड़े से और इंटरेस्टिंग पार्ट को समझ लेते हैं, ओके। इंसुलिन का लेके और भी क्या-क्या सिनेरियो है जो आप लोग समझ सकते हो। जैसे कि एक था बंदा जिसका नाम है फेडरिच, ओके, फेडरिच सैंगर करके नाम था उसका। इसने क्या किया था, he gave the amino acid sequence of insulin. तो जो भी इंसुलिन का अमीनो एसिड सीक्वेंस हम लोग अभी देखे हैं फिलहाल के लिए, उसका सीक्वेंस के बारे में फ्रेडरिक सेंगर ने बात की थी, ठीक है। एक बंदा था जिसका नाम है बेंटीन एंड बेस्ट, दो बंदे थे एक्चुअली, बेंटीन एंड बेस्ट जो थे, इन्होंने आइसोलेट किया था इंसुलिन को from the dog's pancreas, okay. They isolate, isolated insulin from dog pancreas, ये एक बात आपको याद रखनी है, ठीक है। दूसरा बात आप लोग क्या याद, याद रख सकते हो, there are two pharmaceutical company, एक तो एली लिली है एंड रैनबैक्सी। इसने क्या किया था, इन दोनों ने ह्यूमन इंसुलिन से ह्यूमन इंसुलिन का कॉपी बना लिया था, जिसको हम लोग ने कहते हैं ह्यूमोलॉग। क्या कहते हैं, Humalog. This is nothing but analogue of human insulin, मतलब उसकी कॉपी, मतलब उसी के जैसा, ओके। और ये क्या बोलते थे, इसका जो रिएक्शन टाइम है, दिस ह्यूमोलॉग का जो रिएक्शन टाइम है, it is much shorter, okay. Reaction time is shorter as compare to human insulin, ये आप लोगों को समझना है, ठीक है। मतलब एक ह्यूमोलॉग बनाया था, तो ये जो ह्यूमोलॉग है, this is the like one of the such a insulin you can say, artificial insulin you can say, जिसका अच्छा खासा, अ, स्पीड था, रिएक्शन स्पीड था, जो कि नॉर्मल इंसुलिन के कंपैरेटिवली बहुत जल्दी काम करने लगता था, ठीक है, इन that sense. तो ये आप लोगों का यहाँ पे जो मेडिसिनल प्रॉपर्टी था इंसुलिन का टॉपिक जो था BIOTECHNOLOGY में, वो ख़त्म हो चुका है, ठीक है। यहाँ तक ये पूरा इंसुलिन का पार्ट ख़त्म हो चुका है। Now we are entering into the second field in medicine, that is the gene therapy. अब ये जो जीन थेरेपी है ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, इजी है समझने के लिए और वेरी इंपॉर्टेंट भी है। आप लोगों को बेसिक आइडिया तो है इसका, जैसे मैं आगे बढ़ूंगा लेक्चर में आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है। How, how this can be an easy topic, okay. समझना काफ़ी आसान है। देखो ये जो है इसको कहा जाता है एडीए, एडीए डेफिशिएंसी है, ओके। ये किसकी डेफिशिएंसी है, एडीए डेफिशिएंसी है। अब इसको समझते हैं कैसे। देखो, it is the first clinical gene therapy, okay. सबसे पहली क्लिनिकल जीन थेरेपी है जो कि परफॉर्म की गई थी, okay, was performed to treat the defect in a gene और you can say in a sequence which produce which produce ADA okay जो एडीए बनाता था, मान लेते हैं, चलो इसको बहुत इजीली समझा देता हूँ, जैसे इंसुलिन बनाया था। मान लो ये डीएनए सीक्वेंस है, यहाँ पे थ्री डैश है, यहाँ पे फाइव डैश है, यहाँ पे थ्री यहाँ पे फाइव डैश है और यहाँ पे थ्री डैश है। ओके अब ये जो इतना सीक्वेंस मैं ले रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक का सीक्वेंस ले रहे हैं, इसको आइसोलेट करेंगे, ठीक है? ये जो इतना सीक्वेंस है डीएनए के ऊपर, three dash, five dash, five dash, three dash, okay, ये sequence is responsible for production of ADA, ठीक है? मतलब हमारे डीएनए पे कुछ ऐसे सीक्वेंसेस हैं जो हमको एडीए बना के देते हैं। Why this ADA is required? ADA, ADA है क्या एडीए, है ना? तो एडीए का फुल फॉर्म है adenosine deaminase. It is a kind of enzyme. What is this? This is an enzyme. Now what is this enzyme required for? इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? Required for, you can say, production of production of B and T lymphocytes.
पाच मिनिटं.
What is the purpose? Adenosine deaminase हमको B and T lymphocytes बनाने में मदद करता है, ओके? लेकिन you should also note that, see, note क्या बोलता है? Bone marrow cells produce the lymphocytes, ये हमको पता है। कौन बना के देता है हमको लिम्फोसाइट्स? बोन मैरो सेल्स बना के देते हैं, ओके? और ये जो लिम्फोसाइट्स होते हैं ये दो तरीके के होते हैं, बी एंड टी, हमको इतना भी पता है, ओके? और ये स्पेशलाइज कहाँ हो जाते हैं? Specialized in, you can say, lymphoid tissue और you can say in the thymus gland, ठीक है? ये दो जगह पे हमारे जो बी एंड टी लिम्फोसाइट्स है वो जाके मैच्योर हो जाते हैं, ठीक है? लेकिन अगर बोन मैरो सेल्स हमारे बी एंड टी लिम्फोसाइट्स बना के दे रहे हैं तो ये बना के देंगे कैसे? इसी के वजह से, एडिनोसाइन डीएमिनेस के वजह से। मतलब this enzyme plays an important role in producing our immunity, ठीक है? और ये जो सीक्वेंस, ये एडीए बनाने वाला जो सीक्वेंस है वो हमारे डीएनए के ऊपर है। अगर डीएनए के वो वाले सीक्वेंस में अगर कुछ डिस्टर्बेंस हो जाएगी तो इन शॉर्ट ये जो सीक्वेंस, ये जो सीक्वेंस ये एंजाइम बना के दे रहा है वो नहीं बनेगा। अगर ये एंजाइम नहीं बन रहा है that means person is not able to produce the B and T lymphocytes. इसके वजह से क्या हो जाएगा? इसके वजह से ये हो जाएगा कि जो बंदा है उसमें हो जाएगा severe combined immuno deficiency, okay? क्या हो जाएगा? एस सी आई डी नाम की बीमारी होती है, ओके, जिसको कहते हैं हम लोग सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डेफिशिएंसी।
ठीक है, ये होता है। लेकिन ये किसमें होता है? ये mostly seen in the babies, mostly seen in babies, okay. और अगर हमारे जैसे बड़े लोग रहेंगे तो क्या सिनारियो देखने मिलता है आप लोगों को? जैसे कि होता है ये, अ, दिस, अ, बी एन टी जो होता है हमको किस लिए चाहिए होता है? तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ which type of immunity it provides B and T lymphocyte. See it is, uh, helps in cell mediated and humoral immune system. Okay, helps in cell mediated immunity and the humoral immune system. तो क्या-क्या आप लोगों को इस टॉपिक में समझने के लिए मिल रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये जीन थेरेपी, समझो नीट में इसका लाइक 2018 में इसका क्वेश्चन आ गया था। Okay, you can check, okay, in the 2018 में पेपर में आप लोग चेक कर सकते हो, ये जीन थेरेपी को लेके क्वेश्चन आया था। फाइन, किधर आया था क्वेश्चन वो अभी बताना बाकी है, लेकिन ये टॉपिक से क्वेश्चन आया था। ठीक है, बताता हूँ कैसे आता है। एडीए डेफिशिएंसी तो होता है, ओके, एडीए डेफिशिएंसी क्यों हुआ? क्योंकि बंदे के डीएनए के सीक्वेंस में प्रॉब्लम हो गया। कौन से डीएनए के सीक्वेंस में? मतलब ये देखो कि डीएनए पे जो सीक्वेंस होता है एडीए बनाने का, वो सीक्वेंस अभी प्रॉपरली नहीं है, उसमें कुछ ना कुछ डिफॉल्ट हो गया है। मान लो किसी ना किसी कारण वो चेंज हो गया है या फिर वो डिलीट हो गया है। Okay, kind of mutation has taken place. अब इसको ट्रीट नहीं करेंगे तो बंदे के पास इम्यूनिटी नहीं होने वाला है। और ये जो बी एन टी लिम्फोसाइट्स है वो हमारे बोन मैरो सेल्स बना के देते हैं in presence of an enzyme called as adenosine deaminase. Okay, ये बार बार चीज रिपीट कर रहा हूँ। और बी और टी जो हमारे लिम्फोसाइट्स हैं वो हमारे कहाँ पे, अ, स्पेशलाइज हो जाते हैं? इन द लिम्फोइड टिश्यू और इन द थाइमस ग्लैंड। अगर ये, अगर बेबीज में ये अगर दिक्कत आती है, ये डेफिशिएंसी आती है, तो क्या हो जाता है? एस सी आई डी नाम की बीमारी होती है, that is a severe combined immuno deficiency. Okay, ये हो जाता है उनमें, उनकी इम्यूनिटी पावर बिल्कुल भी नहीं रहती और ऐसे बेबीज के ऊपर लाइक बाहर के ऑर्गेनिजम्स वगैरह जो है वो इम्पैक्ट डाल सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर हम जैसे लोगों की बात करें तो यहाँ पे see we get this immunity like in two ways, जैसे कि सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स में दिक्कत आ सकती है या फिर ह्यूमरल इम्यून सिस्टम में भी दिक्कत आ सकती है हमारे। ठीक है, तो ये तो आप लोगों ने समझ लिया कॉन्सेप्ट क्या है। अभी इसको और डिटेल में समझते हैं। So now we are going to start with the action. Okay, अभी एक्शन मतलब क्या, BIOTECHNOLOGY इसमें मदद कैसे करेगा? पहली बात, it was performed on first time in the life, it was performed on a girl. Girl की एज थी 4 इयर्स। ओके, गर्ल की एज क्या थी? 4 ईयर थी और she was suffering from S C I D disease. उसके, उसमें क्या हो रहा था, ये नाम की बीमारी थी उसको, जिसमें उसका एडीए का सीक्वेंस नहीं था और उस बंदे की, उस लड़की की इम्यूनिटी पावर नहीं बन रही थी। ठीक है, तो उसके बोन मैरो सेल्स जो है वो इम्यूनिटी नहीं बना पा रहे थे। अभी करेंगे क्या, ओके, तो करना क्या पड़ा, और ये कब किया था actually in the year of 1990, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, तो gene was introduce, see gene was introduce into lymphocytes of patients only. तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, जो भी जीन है वो हमको लिम्फोसाइट्स में डालना है। Okay, gene was introduced into the lymphocytes of the patients only. तो जो पेशेंट है उसके अंदर ही डालेंगे वो जीन को, ठीक है। कैसे करेंगे, क्या करेंगे, आप लोगों को समझना है। ओके, अब ये पेशेंट में डाला तो वो कैसे डाला, सी, तो जो जीन है वो है एडीए जीन। कौन सी जीन है? एडीए जीन, एडिनोसाइन डीएमिनेस वाली जीन जो है वो ली। Okay, now it was introduce by using retrovirus as a vector. तो रेट्रोवायरस के मदद से लिम्फोसाइट्स में, मतलब पेशेंट का लिम्फोसाइट लिया, एडीए वाला जीन लिया, वो कहाँ से लिया? एक वेरी हेल्दी पर्सन से हम लोगों ने एडीए का जीन लिया, उसको आइसोलेट किया, उसकी कॉपी वगैरह बनाई। ओके, मेक सेंस। ओके, तो वो जो है एडीए जीन वो हम लोगों ने through vector called as retrovirus हम लोगों ने लिम्फोसाइट्स में डाला पेशेंट के, and that lymphocytes were transferred into the patient. Okay, so ऐसे करके हम लोगों ने किया। Okay, and see this was introduced in bone marrow. This was introduced in bone marrow of girl. Okay, and B and T cells, sorry, B and T cells production starts, और उसको अपनी इम्यूनिटी मिल गई। क्या समझ में आया आप लोगों को? कंफ्यूजन हो सकता है, ठीक है, फिर से बताता हूँ। एक लड़की थी जो कि चार साल की थी, उसको एस सी आई डी नाम की बीमारी थी। In the year of 1990 it was perform first time on a girl child. Okay, ये आप लोगों को ध्यान रखना है जीन थेरेपी को। Okay, so gene was introduce into the lymphocytes. तो हम लोग पेशेंट का लिम्फोसाइट्स लेंगे, उसमें हम लोग जीन डालेंगे। कौन सा जीन? जो एडीए बना सकता है। ओके, ऐसा एडीए एंजाइम बना सकता है, वो जीन हम लोग लिम्फोसाइट्स में डालेंगे। लेकिन ये डालने का कैसे है? With the help of an vector called as a retrovirus. Okay, RNA containing virus. ये आप लोगों को ध्यान रखना, यही, यही पे क्वेश्चन पूछा गया था नीट 2018 में, ठीक है। And this was introduce in the bone marrow of a girl. Okay, bone marrow of a girl child. Okay, अब क्या किया, जैसे ये सारी बातें गर्ल चाइल्ड में मिल गई, ओके, गर्ल के पास इम्यूनिटी पावर मिल गई, अब वो अपनी बी एन टी वाली लिम्फोसाइट्स को बना सकती है और बाकी की प्रोसीजर फॉरवर्ड हो सकती है, मतलब कंटिन्यू हो सकती है, ठीक है। So this is how she got her immunity. अगर मान लो ये लाइक हमारे जैसे लोगों में, हमारे एजेड लोगों में अगर ये दिक्कत आती है तो उनको इंजेक्शंस लेने पड़ते हैं इम्यूनिटी के टाइम टू टाइम। ओके, अगर ये बहुत पहले ही एनालाइज हो जाएगी बीमारी तो हम लोग उसको स्टार्टिंग से ही ट्रीटमेंट प्रोवाइड करेंगे, so they don't need their take the injection time to time, उनका लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी बन जाएगा ऑलरेडी, ठीक है। So that is what the very important topic था जो कि एनसीईआरटी से था, ये हम लोगों ने खत्म कर लिया, ठीक है।